महाराष्ट्र में Eknath Shinde की सरकार पर संकट के बादल गहरा गए हैं। सिर्फ सरकार ही नहीं, शिंदे की विधानसभा सदस्यता भी संकट में दिखाई दे रही है, क्योंकि मामला Supreme Court में है और मुंबई की राजनीतिक हालात बता रहे हैं कि फैसला शिंदे के खिलाफ आ सकता है। तो कब Supreme Court दे रहा है फैसला, देखते हैं ये रिपोर्ट। शिवसेना से बगावत की सजा Eknath Shinde को मिलेगी या मिलेगा इनाम? शिंदे को ही अयोग्य ठहरा दिया जाएगा या फिर सीएम की कुर्सी पर बरकरार रहेंगे Eknath Shinde? सभी की निगाहें अब Supreme Court पर हैं। Supreme Court से जो फैसला आना है उसमें मुख्यमंत्री Eknath Shinde, उनके कैबिनेट के दो मंत्री समेत सत्ता पक्ष के 16 विधायकों की विधानसभा की सदस्यता रद्द हो सकती है। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पांच जजों की संवैधानिक पीठ इसे लेकर फैसला सुनाएगी। वैसे ये पहले ही तय माना जा रहा था कि फैसला 15 मई से पहले आएगा, क्योंकि संवैधानिक बेंच के एक जज 15 मई को रिटायर हो रहे थे और उनके रिटायरमेंट से पहले फैसला सुनाना जरूरी भी था। संवैधानिक पीठ में शिंदे और उद्धव गुट की ओर से जोरदार दलीलें दी गई हैं। ऐसे में फैसला किसी भी पक्ष में आ सकता है। अगर Eknath Shinde को कोर्ट ने अयोग्य घोषित किया तो उनकी सीएम की कुर्सी भी चली जाएगी। दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि शिंदे छह साल तक चुनाव भी नहीं लड़ पाएंगे। उनके साथ गए पंद्रह विधायकों का भी यही हाल होगा। दूसरी संभावना इस बात की भी है कि कोर्ट शिंदे की विधानसभा सदस्यता को रद्द कर दे। ऐसे में उनका सीएम पद तो बच जाएगा, लेकिन उनकी विधानसभा सदस्यता चली जाएगी। छह महीने में उन्हें दोबारा चुनाव लड़कर जीतना होगा, लेकिन शिंदे के लिए बड़ी राहत तभी होगी जब Supreme Court फैसला देने का अधिकार विधानसभा अध्यक्ष को सौंप दे, क्योंकि विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर बीजेपी के विधायक हैं। फिलहाल जो संकेत मिल रहे हैं उनसे साफ लग रहा है कि Supreme Court का फैसला ऐतिहासिक होगा और Eknath Shinde को आज रात नींद नहीं आएगी। db live ki report.